Hi everyone, welcome back to your own channel Learn to Invest में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों आज एक और पोर्टफोलियो को हम रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये पोर्टफोलियो है इनका नाम है जितेंद्र धाकड़ एंड ये हरियाणा से बिलोंग करते हैं। तो दोस्तों इन्होंने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया लास्ट वन ईयर से एंड इन्होंने बताया है that most of the time the stock I purchase fell down and all I am investing sorry all the stock which are in my watch list goes up which I don't purchase. तो बेसिकली इन्होंने बताया कि जब भी ये स्टॉक खरीदते स्टॉक नीचे चला जाता है एंड जो इनके वॉच लिस्ट में वो ऊपर चला जाता है जिनको वो खरीदते नहीं है। तो एक्चुअली में ये चीज़ अगर देखा जाए तो बहुत सारे लोगों के साथ होता है एंड जो लोग वीडियो को देख रहे हैं वो लोग भी एग्री करेंगे कि जब भी वो शेयर खरीदते हैं वो नीचे चला जाता है। बट uh, आपने अगर लॉन्ग टर्म के लिए निवेश किया है तो उससे आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, लॉन्ग टर्म के लिए आपको कंटिन्यू करना चाहिए। I want to become long term investor. Okay, when my portfolio turn green but then again something like Omicron, Russia Ukraine war happen and my portfolio become red. तो अभी इनका पोर्टफोलियो लॉस में आ चुका है and now I have decided to delete app and never open again for at least ten years. बाप रे बाप। तो सबसे पहले तो ये साइकोलॉजी ठीक है एंड कॉफ़ी can Investing जो बुक है वो आप पढ़ सकते हो, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रह सकता है। बट uh, उसके लिए आपको अच्छे एंड क्वालिटी कंपनीज में निवेश करके छोड़ना चाहिए, क्योंकि अगर आपके पास कोई भी मिड कैप टाइप कंपनी या स्मॉल कैप कंपनी है तो आपको तो उनको ट्रैक करना चाहिए एंड उनके जो रिजल्ट है, उनके जो अर्निंग्स है उनको भी ट्रैक करना चाहिए। तो मेरे हिसाब से 10 साल तक अगर आप ओपन ही नहीं करेंगे एंड कंपनीज को ट्रैक नहीं करेंगे तो आपके पोर्टफोलियो के अंदर बहुत कुछ हो सकता है। ओके, तो ये चीज़ किया जा सकता है जो स्ट्रॉन्ग एंड स्टेबल कंपनी है उनके साथ कि आपने इन्वेस्टमेंट किया, छोड़ दिया, देखा ही नहीं। बट अगर कुछ small cap and mid cap है तो उनको ट्रैक करना चाहिए मेरे हिसाब से। बाकी इन्होंने दोस्तों टोटल छः लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है। तो चलिए अभी देख लेते हैं कि कैसा पोर्टफोलियो इन्होंने बनाया है एंड कैसे कैसे कंपनीज में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। सो, थोड़ी देर पहले दोस्तों जैसे कि इन्होंने बताया कि छः लाख का इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है एंड उसके ऊपर अभी इनको 3.4% का लॉस हो रहा है, यानी कि 21,000 का लॉस इनको अभी हो रहा है। इनके पोर्टफोलियो में टोटल 23 कंपनीज है। तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन सी ये 23 कंपनीज है। तो सबसे पहला जो कंपनी इनके पास देखने को मिल रहा है तो ये है एल्काइल एमीन्स एंड इधर पे पाँच क्वांटिटी इन्होंने खरीदा है, पंद्रह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है। अभी इनको कुछ खास प्रॉफिट नहीं हो रहा है। ओके, तो सबसे पहले तो एल्काइल एमीन्स एक अच्छा कंपनी है एंड तीन हज़ार के लेवल पे इन्होंने एक्वायर किया है। अच्छा कंपनी तो फॉर लॉन्ग टर्म इस कंपनी को कंटिन्यू किया जा सकता है एंड जो सॉल्वेंट से वहाँ पे कंपनी का काम करता है एंड वहाँ का market leading company alkyl amines देखने को मिल जाता है। तो अच्छा कंपनी, अभी तो करेक्शन के चलते ये छोटा कंपनी मिड कैप कंपनी है तो काफ़ी गिरावट हुआ है, बट फॉर लॉन्ग टर्म शायद से बहुत अच्छा रिटर्न कंपनी फिर से दे सकता है।
देन दोस्तों इनके पास नेक्स्ट कंपनी है Ambika cotton and Ambika cotton में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है पच्चीस हज़ार का, टोटल दस क्वांटिटी इन्होंने खरीदा है। अभी ये कंपनी अगर देखा जाए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है एंड रिसेंटली ही विजय केडिया ने भी इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया है। सबसे पहले तो कंपनी है बहुत ही छोटा, ओके, एंड चौदह सौ करोड़ की कंपनी है, वन थाउजेंड फोर हंड्रेड करोड़, तो काफ़ी छोटा कंपनी, स्मॉल कैप है, तो रिस्की तो ज़रूर है। बट वैल्यूएशन साइड से अगर बात करें तो आठ के पी पे आपको देखने को मिलेगा, तो काफ़ी सस्ता इसका वैल्यूएशन है। R O C E return on equity अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। कर्जा है जो प्लस पॉइंट एक हो जाता है कि डेट फ्री कंपनी जीरो कर्जा है। एंड अगर कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के रिलेटेड बात करें तो सबसे पहले तो प्रॉफिटेबल कंपनी है, लॉन्ग टर्म में सेल्स धीरे धीरे ग्रो भी कर रहा है, प्रॉफिट भी ग्रो कर रहा है। एंड अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न के रिलेटेड बात करें तो एफ ने भी अपने स्टेक को डबल कर लिया है अंबिका कॉटन में, बट स्टिल उनके पास कम है, दो परसेंट के आसपास का स्टेक है एफ के पास। एंड uh, जो इंस्टीट्यूशन है उनके पास बहुत ज़्यादा तो कोई स्टेक नहीं है, बट अच्छा कंपनी देखने को मिलता है, इंटरेस्टिंग कंपनी है। तो इसको आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो अगर अपनी स्टडी करके लिया है, बट एलोकेशन के ऊपर थोड़ा सा ध्यान ज़रूर दीजिएगा क्योंकि बहुत ही छोटा कंपनी है, तो जब भी करेक्शन आएगा तो हो सकता है कि स्टॉक में काफ़ी बड़ा गिरावट देखने को मिले, तो वो चीज़ के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। उसके बाद दोस्तों इनके पास नेक्स्ट कंपनी बालाजी अमाइंस 28,800 का इन्वेस्टमेंट है। तो अगेन बालाजी अमाइंस से अगर देखा जाए तो अच्छा कंपनी है एंड एल्काइल अमाइंस से सस्ता company valuation wise, but Balaji Amines ये जो कंपनी है बहुत ही छोटा कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी, नौ हज़ार करोड़ की कंपनी है। एंड टॉप लेवल से अगर देखा जाए तो स्टॉक बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुका है, तो अच्छे लेवल पे इन्होंने बाइंग किया है, काफ़ी बड़े डिस्काउंट पे इन्होंने उठाया है, चालीस परसेंट या फोर्टी फाइव परसेंट के डिस्काउंट पे इन्होंने उठाया है। तो अच्छा कंपनी तो फॉर लॉन्ग टर्म आप कंटिन्यू कर सकते हो, बट क्योंकि छोटा कंपनी है एंड ऐसे मार्केट करेक्शन में छोटे जो कंपनीज होते हैं वो फोर्टी फिफ्टी परसेंट से आसानी से गिर सकते, बट अपने काफ़ी बड़े डिस्काउंट पे खरीदा तो फॉर लॉन्ग टर्म आप कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि अगर दिसंबर का रिजल्ट देखे कंपनी का तो काफ़ी शानदार रिजल्ट कंपनी ने पोस्ट किया एंड लॉन्ग टर्म में जो सेल्स है कंपनी के प्रॉफिट है वो काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है, तो फॉर लॉन्ग टर्म इसको कंटिन्यू किया जा सकता है। बट आपने इन्वेस्टमेंट दोनों एमाइन स्टॉक्स में किया है तो मेरे हिसाब से इन दोनों में से किसी एक को आप रख सकते हो, क्योंकि आगे जाकर अगर एमाइंस में कुछ होता है एंड जो एमाइन कंपनीज है इनके रॉ मटेरियल में कुछ फ्लक्चुएशन होता है तो ये जो दो स्टॉक्स है दोनों ही खराब करेंगे, तो इस वजह से इन दोनों में से किसी एक को आप रख सकते हो जो आपको ज़्यादा बेटर लगे। बाकी जो पैसा है वो किसी और दूसरे मिड कैप केमिकल कंपनी में आप डाल सकते हो, लाइक दीपक नाइट्राइट है, नवीन फ्लोरिन है। नवीन फ्लोरिन अभी थोड़ा सा हायर वैल्यूएशन पे, बट एस आर एफ जैसे कंपनीज भी अच्छे, तो थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन हो जाएगा इधर पे, ओके। बाकी अच्छा कंपनी है। नेक्स्ट है C D S L and इधर पे थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का इन्वेस्टमेंट है, अच्छा कंपनी है, अच्छा कर रहा है, बहुत सारे लोग स्टॉक मार्केट में आ रहे हैं एंड रिसेंटली कंपनी ने छः करोड़ डीमैट अकाउंट ओपन किया है जो कि इंडिया में सबसे ज़्यादा है, एन एस डी एल को भी टक्कर दे दिया है। एक टाइम पे जो एन एस डी एल होता था वो मार्केट लीडर होता था, बट अभी जो मार्केट लीडर है वो सी डी एस एल बन चुका है। तो कंपनी काफ़ी अच्छा कर रहा है, एक्सपेक्टेड ही कि आगे आने वाले टाइम में भी कंपनी अच्छा करेगा।
उसके बाद दोस्तों इनके पास जो नेक्स्ट कंपनी देखने को मिलता है ये है एच एंड इधर पे 42,000 का इन्वेस्टमेंट है। तो अभी सबसे पहले तो एच एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, तो किसी को अगर सेफली रिटर्न कमाना है तो एच एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, तो इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। बट इधर से आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न की एक्सपेक्टेशन नहीं रखना चाहिए। 12 टू 15 परसेंट का रिटर्न शायद से एच यहाँ पे प्रोवाइड कर पाए, क्योंकि इसका बेस तो एक बहुत बड़ा बन चुका है एंड जो इंडस्ट्री है वो भी काफ़ी स्लो होता है एफ एम सी इंडस्ट्री, तो कंपनी से आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न का एक्सपेक्टेशन नहीं रखना चाहिए। बट कंपनी सेफ है, कंपनी स्ट्रॉन्ग है, कंपनी मार्केट लीडिंग है, तो फॉर लॉन्ग टर्म आप कंटिन्यू कर सकते हो, बट एलोकेशन काफ़ी अपने प्रोवाइड किया है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास company Indian energy exchange and 20,700 का इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है। तो आई ई एक्स एक अच्छा कंपनी है एंड फॉर लॉन्ग टर्म आप इसको कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि ऐसा बताया जा रहा है कि आगे आने वाले टाइम में जो पावर ट्रांजैक्शन होता है वो एक्सचेंजेस के थ्रू ज़्यादा होने वाला है, जो कि अभी छः परसेंट के आसपास है, वो आगे जाकर फोर्टी परसेंट हो सकता है। यानी कि फोर्टी परसेंट का जो पावर का ट्रांजैक्शन है वो एक्सचेंज के थ्रू होगा। एंड एक्सचेंज में अगर देखोगे पावर एक्सचेंज में मोनोपोली कंपनी टाइप या पे आई ई एक्स आपको देखने को मिलेगा। अच्छा company for long term continue कर सकते हो। नेक्स्ट है इंडसइंड बैंक एंड 24,700 का इन्वेस्टमेंट है। अभी इंडसइंड बैंक अगर देखा जाए दोस्तों, ये जो कंपनी है मुझे थोड़ा रिस्की लगता है। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। एक टाइम पे ये जो कंपनी है इसने काफ़ी शानदार रिटर्न दिया था। जो 2008 में मार्केट क्रैश हुआ था तब से लेके 2018 10 साल अगर देखोगे तो कंपनी ने बहुत बढ़िया रिटर्न दिया था, मल्टी बैगर स्टॉक था। बट 2018 में कंपनी ने एक हाई बनाया 2000 का एंड 2018 के बाद अभी 2022 आ चुका है, तो चार साल में कंपनी वो जो हाई उसको टच ही नहीं कर पा रहा है, वो जो अपना टॉप लेवल है वहाँ तक जा ही नहीं पा रहा है। तो वो मुझे थोड़ा सा यहाँ पे एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ लग रहा है कि अपना जो हाई उसको टच नहीं कर पा रहा है। बाकी इस टाइम पे मेरे हिसाब से जो बैंकिंग कंपनीज है like H D F C bank specially, वो काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे आ चुका है, तो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। वो नंबर वन बैंक है, या आई सी आई सी आई बैंक देख सकते हो आप, कोटक बैंक देख सकते हो, बट मैं इंडसइंड बैंक से पहले उनको पसंद करूँगा क्योंकि वो अच्छे कंपनीज मुझे ज़्यादा लगता है। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास है जेपी पावर, 7200 का इन्वेस्टमेंट है, थोड़ा मोड़ा प्रॉफिट इनको मिल रहा है। अभी सबसे पहले तो आपने डेफिनेटली स्टडी करके नहीं लिया होगा जेपी पावर को, क्योंकि अगर आपने स्टडी किया होता तो इस कंपनी को आप ऐड नहीं करते, क्योंकि कंपनी का साइज़ अगर देखोगे तो वो आपको 4900 करोड़ के आसपास देखने को मिलेगा, बट कंपनी में कर्जा अगर देखोगे वो आपको 5100 करोड़ देखने को मिलेगा, यानी कि जितना साइज़ है उससे ज़्यादा कर्जा है। तो ये हो जाता है पहला पॉइंट इग्नोर करने का। उसके बाद सेकेंड पॉइंट की अगर बात करें तो कंपनी का 2015 में 4000 करोड़ के आसपास सेल्स हुआ करता था। आज भी अगर देखोगे सात साल बाद कंपनी का सेल्स आपको 4000 करोड़ ही देखने को मिलेगा। सात साल में कंपनी के सेल्स में कोई ग्रोथ नहीं है, तो ये सेकेंड पॉइंट हो जाता है इसको इग्नोर करने का। एंड uh, जो इसके बाद एक और रीज़न है कि जो इंस्टीट्यूशन है उनका स्टेक भी इस कंपनी में कम हो रहा है। पब्लिक का स्टेक 19% से बढ़ के परसेंट हो गया। तो आप समझ सकते हो 19 परसेंट से बढ़ के 49 परसेंट हो गया, 30 परसेंट स्टेक पब्लिक का बढ़ गया है। तो ऐसे कंपनी में इन्वेस्टमेंट ना करेंगे तो ही ज़्यादा बेटर होगा। अभी प्रॉफिटेबल हो आप तो बहुत अच्छी बात है, जितना पैसा इन्वेस्टमेंट किया उतना पैसा बेच के निकल जाना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट दोस्तों इनके पास कंपनी है जुबिलेंट फूड एंड 21,000 का इन्वेस्टमेंट है। ये कंपनी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छे सेगमेंट में काम करता है, लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स कंपनी ने दिया है। कल मेन चैनल पे मैंने जुबिलेंट फूड के ऊपर वीडियो पोस्ट किया था कि कैसा कंपनी है, कैसा इसका चार्ट पैटर्न है, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो था, चाहो तो आप उसको जाके देख सकते हो। एंड कंपनी अच्छा है तो लॉन्ग टर्म के लिए इसको आप कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों इनके पास जो कंपनी है ये है KPR mill and KPR mill ये जो कंपनी है इसने कोविड क्रैश के बाद अपने शेयर होल्डर को काफ़ी बड़े रिटर्न कमा करके दिया है, पैसा सात गुना आठ गुना करके दिया है। तो इधर पे इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है बारह हज़ार नौ सौ का। अब इस कंपनी के बारे में अगर बात करें तो कंपनी इंटरेस्टिंग है। 2010 के बाद अगर देखोगे तो सेल्स में काफ़ी अच्छा ग्रोथ कंपनी ने शो किया है, साथ ही साथ प्रॉफिट में काफ़ी अच्छा ग्रोथ शो किया है। तो कंपनी इंटरेस्टिंग ज़रूर है, तो अगर आपने स्टडी करके लिया तो आप कंटिन्यू कर सकते हो क्योंकि कंपनी के अर्निंग्स में ग्रोथ है। तो जब तक अर्निंग्स ग्रो करे, रिजल्ट अच्छा है, तो तब तक के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इनके पास जो नेक्स्ट कंपनी देखने को मिलता है ये है दीपक नाइट्राइट एंड 20,400 का इन्वेस्टमेंट है। काफ़ी अच्छा कंपनी है एंड काफ़ी अच्छा मैनेजमेंट है, काफ़ी सारे एक्सपांशन इस टाइम पे चल रहा है। तो आगे आने वाले टाइम में रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को मिलेगा एंड जब रेवेन्यू बढ़ेगा, जब प्रॉफिट बढ़ेगा, ईपीएस बढ़ेगा तो स्टॉक का प्राइस भी ऊपर जाएगा। तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों इनके पास कंपनी है Divi's lab and Divi's lab में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है 21,800 का एंड uh, अभी डिवीज़ लैब में तो इनको लॉस हो रहा है बट कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग इन्होंने पिक किया है। एंड आप कह सकते हो कि डिवीज़ लैब एक मोटेड फार्मा कंपनी है। फार्मा सेक्टर में मोटेड कंपनी बहुत ही कम होता है एंड फार्मा कंपनीज में आप कह सकते हो जो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है वो बहुत ही कम होता है, बट डिवीज़ लैब उनमें से एक बेस्ट कंपनी है जिसके पास मोट है, कंपनी मार्केट लीडिंग कंपनी है एंड कंपनी का मार्जिन जो होता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वो भी काफ़ी शानदार होता है। तो इसको आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास कंपनी है द्वारिकेश शुगर एंड इधर पे 17,100 का इन्वेस्टमेंट है। अभी सबसे पहले तो इस कंपनी का अगर आप लॉन्ग टर्म का चार्ट ओपन करके देखोगे, सिंपली आप गूगल में जाके देख सकते हो, तो पहले तो सडनली जो चार्ट है ये ऊपर चला जाता है, उसके बाद काफ़ी सालों तक कोई रिटर्न नहीं देता है। सडनली ऊपर चला जाता है, फिर काफ़ी सालों तक रिटर्न नहीं देता है। तो मुझे चार्ट में काफ़ी फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है। एंड अभी जो रिसेंटली आप कह सकते हो कि कुछ चेंजेस हुआ है इथेनॉल के रिलेटेड, तो कुछ जो रूल यहाँ पे चेंज हुआ है तो उससे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ है इन शुगर कंपनीज के स्टॉक में। तो वो चीज़ मेरे हिसाब से ऑलरेडी आप कह सकते हो फैक्टर इन हो चुका है, ऑलरेडी काफ़ी भाग चुका है स्टॉक। तो रिस्क की ज़रूर है, तो अर्निंग्स को ट्रैक करना चाहिए, अर्निंग्स में अगर गिरावट आए तो बेचकर निकल जाना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास है happiest mind and happiest mind में इन्वेस्टमेंट 9,600 का इन्होंने किया है। अच्छा कंपनी है एंड 963 के लेवल पे इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। तो फॉर लॉन्ग टर्म आप इस कंपनी को कंटिन्यू कर सकते हो क्योंकि अर्निंग्स में काफ़ी शानदार ग्रोथ कंपनी शो कर रहा है एंड एक्सपेक्टेड है कि फ्यूचर में और भी अच्छा कंपनी करने वाला है।
उसके बाद इनके पास है H D F C bank and इधर पे वन लाख नाइन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट, सॉरी यहाँ पे इन्होंने हाँ वन लाख नाइन थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट किया है एंड एक परसेंट का लॉस इनको हो रहा है। अभी सबसे पहले तो जो एलोकेशन इन्होंने प्रोवाइड किया बहुत ही अच्छे कंपनी में किया है, बट छः लाख का पोर्टफोलियो एंड उसमें से एक लाख ही यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर दिया इन्होंने H D F C bank में। तो एलोकेशन मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा हो गया, क्योंकि पर्सनली मैं किसी कंपनी में दस परसेंट से ज़्यादा का एलोकेशन प्रोवाइड नहीं करता हूँ, तो वो चीज़ के ऊपर आप ध्यान दे सकते हो। आप चाहो तो इसको फिफ्टी फिफ्टी कर सकते हो, फिफ्टी परसेंट आप चाहो तो H D F C bank में रख सकते हो एंड फिफ्टी परसेंट चाहो तो आप बजाज फाइनेंस में रख सकते हो। तो थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन यहाँ पे आ जाएगा। एंड बजाज फाइनेंस अगर देखोगे तो शायद से H D F C bank से आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न दे पाए, क्योंकि वहाँ पे ग्रोथ जो है वो काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलेगा H D F C bank के मुकाबले। तो कुछ ऐसा आप कर सकते हो अपने रिस्क को कम करने के लिए। बट एक कंपनी में इन्वेस्टमेंट मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा है, कंपनी कोई भी हो कितना भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, इतना ज़्यादा एलोकेशन एक कंपनी में प्रोवाइड नहीं करना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास company H D F C life eighteen thousand five hundred का इन्वेस्टमेंट है, डेढ़ परसेंट का लॉस इनको हो रहा है, बट कंपनी अच्छा है एंड लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस अगर देखा जाए कंपनी का तो लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस अच्छा ही देखने को मिलता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। वैल्यूएशन थोड़ा हायर साइड में, रिजल्ट अच्छा नहीं आया दिसंबर क्वार्टर का, तो अर्निंग्स भी ट्रैक करना पड़ेगा। अगर नेक्स्ट क्वार्टर यानी कि मार्च का रिजल्ट भी अच्छा नहीं आता है तो सिंपली आप स्विच कर सकते हो, किसी और लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में आप निवेश कर सकते हो। एंड एस बी आई लाइफ काफ़ी अच्छा परफॉर्म इस टाइम पे कर रहा है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास कंपनी है महिंद्रा एंड महिंद्रा एंड 23,800 का इन्वेस्टमेंट है। अभी महिंद्रा एक अच्छा कंपनी है but auto company and directly जो ऑटो कंपनी है वहाँ पे मैं निवेश नहीं करता हूँ। मैंने छोटा इन्वेस्टमेंट एक किया है सोना कॉमस्टार में, जो कि ईवी का प्रॉक्सी प्ले है, तो चाहो तो वहाँ पे आप निवेश कर सकते हो। बाकी मैं डायरेक्टली ऑटो कंपनीज में निवेश नहीं करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे लॉन्ग टर्म में आपको फ्लक्चुएशन काफ़ी देखने को मिलेंगे चार्ट में, ऊपर नीचे ऊपर नीचे डिमांड बढ़ेगा तो स्टॉक ऊपर जाएगा, डिमांड कम होगा तो नीचे आ जाएगा, तो काफ़ी फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिलेंगे। तो ईवी के ऊपर अगर प्ले करना है तो सोना कॉमस्टार के बारे में सोच सकते हो आप। नेक्स्ट है नज़ारा टेक्नोलॉजीज एंड कंपनी मुझे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है क्योंकि गेमिंग स्पेस में कंपनी काम करता है, बट एक चीज़ से मैं खुद कंफर्टेबल नहीं हूँ एंड वही कंपनी का पीई रेशो यानी कि वैल्यूएशन 209 के पी पे स्टॉक ट्रेड हो रहा है, तो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन इसको मिल रखा है, तो इस वजह से मैंने इन्वेस्टमेंट नहीं किया। एंड इन्होंने तो काफ़ी इन्वेस्टमेंट किया 64,000 का एंड काफ़ी बड़ा लॉस भी इनको हो रहा है, एंड बीस परसेंट का लॉस इनको हो रहा है। तो मेरे हिसाब से कंपनी यहाँ पे छोटा है एंड स्मॉल कैप है एंड स्मॉल कैप कंपनी में काफ़ी बड़ा एलोकेशन अपने प्रोवाइड किया है, तो सबसे पहले तो एलोकेशन के ऊपर ध्यान देना चाहिए था एंड एलोकेशन मेरे हिसाब से कम करना चाहिए, कुछ क्वालिटी कंपनीज को आप ऐड कर सकते हो अपने पोर्टफोलियो में। नेक्स्ट है PNC infra and PNC infra अगर देखा जाए तो अगेन एक इंटरेस्टिंग कंपनी है, बट एक सिंपल रीज़न की वजह से इसको मैं इग्नोर करूंगा क्योंकि 6500 करोड़ की ये कंपनी है एंड कंपनी में कर्जा अगर देखोगे तो 4400 करोड़ का है, तो कर्जा मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा है। बाकी कंपनी का परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग परफॉर्मेंस है, लॉन्ग टर्म में सेल्स में ग्रोथ है, कंपनी के प्रॉफिट में ग्रोथ है एंड अगर आप देखोगे तो F I and D S का थर्टी परसेंट का इन्वेस्टमेंट है। तो बाकी सब कुछ आपको ठीक देखने को मिलेगा, रिटर्न्स भी अच्छा दिया है। बट मेरा कुछ पर्सनल क्राइटेरिया होता है कि जिस कंपनी में कर्जा ज़्यादा हो वहाँ पे मैं निवेश नहीं करता हूँ। तो कर्जा यहाँ पे ज़्यादा है तो इस वजह से इग्नोर करता हूँ। बट अगर आपने अगेन स्टडी करके लिया है तो आप कंटिन्यू कर सकते हो। बट छोटा कंपनी तो एलोकेशन अगेन कंट्रोल में होना चाहिए। उसके बाद है रेल टेल एंड 9600 का इन्वेस्टमेंट है। अभी पीएसयू जो कंपनीज है इनकी परफॉर्मेंस अगर देखोगे अब तो उतना अच्छा नहीं देखने को मिलेगा। एंड इस कंपनी ने तो लिस्टिंग के बाद कोई भी पैसा नहीं कमा के दिया अपने शेयर होल्डर्स को। तो आप आईआरसीटीसी जैसे कंपनी को चूज़ कर सकते हो। अगर आपको किसी पीएसयू कंपनी में निवेश करना है तो इससे आपको बेटर रिटर्न आईआरसीटीसी में मिल जाएगा अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेंगे। नेक्स्ट है रिलायंस एंड 24,000 का इन्वेस्टमेंट है, 2% का लॉस हो रहा है, बट कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड ग्रीन एनर्जी में भी कंपनी इंटर कर चुका है। तो आगे आने वाले टाइम में रेवेन्यू ग्रो करेगा, कंपनी का रिटेल का बिजनेस भी अच्छा कर रहा है काफ़ी। तो फॉर लॉन्ग टर्म आप रिलायंस को कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट है सुप्रीम इंडस्ट्रीज, बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है। सुप्रीम इंडस्ट्रीज एक बहुत अच्छा कंपनी है एंड काफ़ी बड़े मल्टी बैगर रिटर्न्स कंपनी ने कमा करके दिया है शेयर होल्डर्स को। बट एस्ट्रल से ये जो कंपनी है थोड़ा सा पीछे रह जाता है अगर आप सेल्स देखोगे, सेल्स ग्रोथ। ओके, सिंपली आप वो चीज़ स्क्रीनर पे जाके देख सकते हो। तो सेल्स ग्रोथ अगर देखोगे तो एस्ट्रल का थोड़ा बेटर है, इस वजह से मैं सुप्रीम के ऊपर एस्ट्रल को प्रेफर करता हूँ। बाकी सुप्रीम भी अच्छा कंपनी, लॉन्ग टर्म में काफ़ी बड़े रिटर्न कंपनी ने प्रोवाइड किया है, तो वो चीज़ आप थोड़ा सा स्टडी करके देख सकते हो। एंड लास्ट में दोस्तों इनके पास company Tech Mahindra and thirty six thousand का इन्वेस्टमेंट है, साढ़े तीन परसेंट का इनको हो रहा है लॉस। टेक महिंद्रा एक अच्छा कंपनी है एंड अभी काफ़ी अच्छा कर रहा है, मेटावर्स में भी कंपनी इंटर कर चुका है। तो फॉर लॉन्ग टर्म आप टेक महिंद्रा को कंटिन्यू कर सकते हो। बट पहले मैं टीसीएस इन्फोसिस में मैंने एलोकेशन प्रोवाइड किया है एंड सेफ कंपनी में मैंने पहले निवेश किया है एंड वो कंपनीज भी ग्रो करें, उसके बाद जाके मैंने एलटीआई जैसे कंपनी में निवेश किया है। तो वो चीज़ आप देख सकते हो कि पहले स्ट्रॉन्ग कंपनी को पिक कर लो एंड उसके बाद आपको अगर किसी और कंपनी में निवेश करना है तो आप mid cap and small cap को पिक कर सकते हो। बट पहले क्वालिटी कंपनी को आप रखिए अपने पोर्टफोलियो में। तो दोस्तों ये था इनका पूरा पोर्टफोलियो 23 स्टॉक्स का एंड आपको ये पोर्टफोलियो कैसा लगा एंड आपके हिसाब से ये पोर्टफोलियो अच्छा या ख़राब या कैसा चेंजेस किया जा सकता है, कौन से कंपनी को निकाल के कौन से कंपनी को ऐड करना चाहिए जिससे इन, जिससे इनका पोर्टफोलियो और भी बेटर बन पाए, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड क्या कुछ चेंजेस किया जा सकता है वो मैंने ऑलरेडी इनको बता दिया है। एलोकेशन के ऊपर ध्यान ज़रूर देना चाहिए क्योंकि एच डी एफ सी बैंक में इन्वेस्टमेंट काफ़ी है एंड छोटे छोटे कंपनीज में भी काफ़ी इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है, तो वो एलोकेशन के ऊपर तो काम इनको ज़रूर करना चाहिए। बाकी कुछ और क्वालिटी कंपनीज़ को पहले यहाँ पे इंक्लूड करना चाहिए। चाहो तो आप एच से जो पैसा है कुछ थोड़ा बहुत निकाल के वो किसी हाई ग्रोथ सेक्टर में डाल सकते हो, लाइक जो IT companies है टी सी एस इन्फोसिस उनको ऐड किया जा सकता है एंड एशियन पेंट जैसे कंपनी को आप चाहो तो ऐड कर सकते हो, या इन्फोएज जो कि इंटरनेट कंपनी है तो उसको ऐड किया जा सकता है। तो ऐसे कंपनी को अगर इंक्लूड करोगे एंड मिड कैप में रिलैक्सो है, पॉलीकैब है, ये अच्छे कंपनीज है एंड लार्ज कैप में डीमार्ट, टाइटन जैसे कंपनीज अच्छे, तो इनके ऊपर आप फोकस कर सकते हो। तो पहले आप पोर्टफोलियो को क्वालिटी कंपनी से भरिए एंड उसके बाद आप किसी दूसरे कंपनी में निवेश कर सकते हो। इससे पहले तो आपका रिस्क कम रहेगा एंड लॉन्ग टर्म में रिटर्न भी अच्छा मिलेगा। ओके, सो, चलिए दोस्तों अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में इनका पोर्टफोलियो कितना वेल्थ इनको क्रिएट करके दे सकता है। तो जैसे कि इन्होंने बताया कि टोटल छः लाख का इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है एंड अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न हम यहाँ पे लेते हैं फॉर एग्जांपल 18 परसेंट एंड अगर टाइम पीरियड हम लेते हैं टेन ईयर्स का तो आफ्टर टेन ईयर्स जो इनका पोर्टफोलियो का साइज़ है ये थर्टी वन लाख का बन जाएगा। एंड इन्होंने बताया कि एटलीस्ट टेन ईयर्स तक ये कंटिन्यू करेंगे पोर्टफोलियो को। अगर दस साल की जगह पंद्रह साल करते तो आफ्टर फिफ्टीन ईयर्स सेवेंटी वन लाख का यहाँ पे जो वेल्थ ये क्रिएट कर सकते छः लाख के इन्वेस्टमेंट के साथ अगर एटीन परसेंट का एवरेज रिटर्न मिलता है। एंड अगर 18 इयर्स कंटिन्यू करते तो ये फिगर करोड़ों में चला जाएगा, 1.1 करोड़ का फिगर बन जाएगा अगर इस पोर्टफोलियो में और इन्वेस्टमेंट ये नहीं करते एंड अगर 18 परसेंट का एवरेज रिटर्न इनको 18 इयर्स के लिए मिलता रहता है तो ये अमाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना, तो ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस आप लोग को डेली बेसिस में मिलते रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।